Dear students, welcome to all to my channel, plus to second year students मनं का कामसील एक्जाम पाईएं English रे 5 मार्क्स और कुष्चिनाज से Dictionary References Skills हमें आज गुट ये Dictionary References Skills प्रैक्टिस करीबा अगुरु केमती लखा हुए तार वीडियो मुद्य मुद्य अप्लोड करी छे तुम्हें सम्माज़े देख्ये थीबो जहें देखिना उपर आई बटोन उपर क्लिक करा देखिने वीडियो तुरंद और प्लॉस्टो सेकेंड यो इंग्लिज वीडियो जी प्लेएलिस्ट कुम अध्यां स्वार्च करा चितरे 200 वीडियो तुमें देखिना निश्चा एपे देखा ठीका ची प्रटेश करीबा कुश्चिन डिस्पले उपरे देखा समाज्टे ए डिक्सिनारी एंट्री लिस्ट फॉलोविंग फाइब बीनिंग्स अप भार फार हुची वर्ड जारोकी पांस्टा मिनिंग दिया है इची तेमें देखुचो A, B, C, D, E match each meaning with corresponding sentences given 5 माच देखा सेंटेंस मध्यों अमरो पांचोटी दीच 1, 2, 3, 4, 5 आमे कण करीबा ना फार जू पांचोटी मिनिंग गची तकको भला आबरे पढ़ीबा ठीक ची तार मिनिंग कुझ आणिया पें ट्राय करीबा बुझीबा भला आबरे next आमे इस सेंटेंस कोडा जहा रहीची तकको आमे पढ़ीबा भला आबरे बुझीबा आज एवरी सेंटेंस पाई जो रहीची फार तार मिनिंग कौन रहीची तकको आमे कंपेर करीबा बा मैच करीबा ठीक ची जम्दी की क्वेश्चिन देची बा जो सेंटेंसे आमर आची फाइप सेंटेंसे आर देर first how far is your house from here a bank made his made this first record आज फार बाक आज 1990 that is a far better idea I am not sure I can walk so far we did not go far so a sentence पाई जो मेनिं रहीची पांस्टा तको में बुचिवा a long distance away ठीक ची be used when you are asking to talk about the distance c a long time from the present d very much or to a great degree e used when you are asking or talking about the degree to which something is true or possible ठीक ची आर मिन्निंग समस्टे जाने आपें ट्राय करीबा very very important point अमरो word रो मिन्निंग दरकार ता सही तो अमरो sentences रो मिन्निंग मध्यों आमें जानी बा दरकार ठीक ची so समस्टे मिन्निंग जाने सरीबा परहीं जाएंगे answer ट्राय करीबा ठीक ची so fast sentence आर ही ची how far is your house from here एठारू तुम्हा घर कित्ती दूर ठीक ची so 80 जदी आमें देखिबा so answer काण अबव A, B, C, D, E भी तरू तुम्हा समस्टे guess करा yes answer अबवव option B ठीक ची used when you are asking to talk about the distance ठीक ची so मो answer लेखिछी देखा लास्ट्रे first sentence भाइ used when you are asking to talk about the distance ठीक ची next sentence तेची A bank made this first record आज भार back as 1990 ठीक ची bank तार record रखिछी 1990 अज आप परजन तो बजी हुजी हमस्ते 1990 मुसर मद रेकर्ड बैंक सेब करीची ठाला हमें कई बार्थमांठार बहुत दूर अरे बहुत पुरबुर ठीक ची ठाला एठी जो मेंनिंग आशी वो A long time from the present बार्थमांठार बहुत दूर अरे बहुस अमें पुरबुरुर ठीक ची ठाला हमें अन्सर लखी ले फार Second आई देखो A long time from the present ठीक ची एव बड आमें अन्सर लेखी बा Next No.3 ची That is a far better idea ठीक ची तो आर मेनिंग जीदे आमें कही बा So आर मेनिंग हब Very much or to a great degree ठीक ची Did सो आंस्वरा में लेखी चे बेरी मच और टूए ग्रेट डिग्री थारड़ा इर फार एम ती लेखी पारिबा आमें टीकाची किमा आवरी बहुत टेक्निक मद्धिया हो चे मुद तुम्हें का गुरू वीडियो रे एक्स्प्रेण करीची तुम्हें आई बोटन लोपरे प्लिक करीके से वीडियो देखी नवो टीकाची किम तुले खाऊँची फार सेंटेंस लेखावो इंदिन सेंटेंस फार मिन्स लखी की मीनिंग मद्ध तुम्हें लेखी पारिवो टीकाची म्याच मद्धियां करी पार वो तुम्हें कॉलम करीकी चो बहुत प्रकार रो आमें लेखी बारीबा ओके I am not sure I can work so far ठीक छी एठी आर मीनिंग तुम्हें जानी परीबा समस्ते पहला आपर बुचिले आमें सब बले सेंटेंस को कॉम्पेर करीबा मीनिंग सही तो आनिबा गेस करीबा फाइनल आंसर हेला परे जाएं आमें आंसर सीटरे आंसर लेखी बार ठीक छी So E हबो used when you are asking I were talking about the degree to which something is true or possible ठीक छी एए आंसर ही हबो E So answer मुले खीजी तुम्हें समझ देखो I be far ठीक छी लास्ट तो गुटे बलिला We did not go far आमें दुरु कुछ आई न थीलू So E ठीक अबो A long distance away ठीक छी So I am answer last to लेखी ले Long distance away ठीक छी आंसर रा स्क्रीन साट नहीं पारीबो ठीक छी तो वीडियो केमत लागले निच्चो comment box जानाएबो यह बले आगोगा आमें प्राटिस करीबा 5 marks इंग्लिज रे बहुत भलू नमबर रोख्या पाइं राया करीबा ओके Thanks for watching this video वीडियो डिक्स्नार रिफरेंस कीला प्राटिस कोले तो मैं समस्ते टेस्टा पूर आवरी प्राटिस करो ओके Thank you God bless you Thank you